है या इस पार नहीं है, हिमालय के उस पार ट्रांस यानी पार, हिमालय के उस पार ट्रांस हिमालय, महान हिमालय, महान हिमालय मतलब सबसे बड़ा हिमालय या बृहद हिमालय, और एक क्या है लघु हिमालय, और एक लास्ट में आते आते शिवालिक हिमालय। तो आज दो ही हिमालय के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, एक ट्रांस हिमालय और एक महान या बृहद हिमालय के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो महान हिमालय से पहले हम लोग ट्रांस हिमालय के बारे में चर्चा करते हैं। ट्रांस हिमालय ऊपर यानी जम्मू कश्मीर में फैला हुआ है। ट्रांस हिमालय के भी तीन भाग हैं, ट्रांस हिमालय के तीन भाग हैं, काराकोरम, लद्दाख और जास्कर। पहले हम लोग ट्रांस हिमालय के बारे में चर्चा कर रहे हैं, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर। लेकिन ध्यान दीजिए बात को कि ट्रांस हिमालय का निर्माण, ट्रांस हिमालय का निर्माण मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि ट्रांस हिमालय जो भी हिमालय है वहाँ पर टेथिस सागर था और दोनों प्लेटें टकराई थी, टकराने से बना था हिमालय। तो जो ट्रांस हिमालय है वह प्लेटों के टकराने या टेथिस सागर से नहीं हुआ है। ट्रांस हिमालय का निर्माण जब हिमालय बना था उसके पहले ही यह ऊपर कौन लैंड था? हुँ? अंगारा लैंड। अंगारा लैंड पर यह हिमालय था। उस वो पहाड़ी रहा होगा उस समय, लेकिन अब तो हिमालय नाम पड़ गया है, उसमें पहाड़ी रहा होगा। तो मतलब कि यह हिमालय से पहले ही ट्रांस हिमालय का निर्माण हो चुका है, यह टेथिस सागर का भाग नहीं है। और ट्रांस हिमालय में तीन भागों में बांट दिया गया है, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, यानी सबसे ऊपर वाला जो है काराकोरम है, फिर यहाँ वाला बीच में क्या है लद्दाख है, फिर जास्कर। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, इन सभी के हम लोग विशेषता पढ़ेंगे और इसे समझने का प्रयास करेंगे। आखिरकार काराकोरम की विशेषता क्या है, लद्दाख की विशेषता क्या है, जास्कर की विशेषता क्या है। काराकोरम हम लोग स्टार्ट थोड़ा सा करते हैं। काराकोरम ये तीन ही भाग है ट्रांस हिमालय के और ये महान हिमालय ट्रांस हिमालय के। काराकोरम, काराकोरम की विशेषता क्या है? काराकोरम भारत का सबसे उत्तरी पर्वत श्रेणी है, भारत का सबसे ऊपर वाला है। और यह कहाँ पर है? जम्मू एंड कश्मीर में फैला हुआ है, जम्मू एंड कश्मीर में फैला हुआ है। तो काराकोरम सबसे ऊपर है और जम्मू एंड कश्मीर में फैला हुआ है। इस पर एक पर्वत चोटी है, इस पर एक पर्वत चोटी है जिसका नाम क्या है? Godwin Austen, Godwin Austen, Godwin Austen, जिसे केटू बोला जाता है। केटू क्या नाम है इसका? Godwin Austen. केटू किस पर्वत श्रेणी पर है? काराकोरम पर्वत श्रेणी पर। ये कहाँ पर है? जम्मू एंड कश्मीर में फैला हुआ है यह पर्वत श्रेणी।
फैला हुआ है काराकोरम। फिर काराकोरम यहाँ पर है। फिर उसके नीचे आता है क्या हमारे पास में? लद्दाख। लद्दाख पर एक पर्वत श्रेणी है, लद्दाख। लद्दाख पर एक पर्वत श्रेणी है जिसका नाम क्या है? राकापोसी। जिसका नाम क्या है साथियों? राकापोसी। राकापोसी की विशेषता क्या है कि राकापोसी क्या है कि सबसे तीव्र ढाल वाली पर्वत श्रेणी है। क्या है? सबसे तीव्र ढाल वाली पर्वत श्रेणी है, सबसे तीव्र ढाल वाली। अच्छा, काराकोरम पर एक दो पॉइंट अभी ध्यान में आया है कि काराकोरम पर होता है क्या है कि काराकोरम पर तीन चार ग्लेशियर पाए जाते हैं। कितने ग्लेशियर पाए जाते हैं? चार ग्लेशियर पाए जाते हैं। उन ग्लेशियर का नाम क्या क्या है कि सियाचिन, हिस्पर, बायोफो, बाल्टोरा। सियाचिन, हिस्पर, बायोफो, बाल्टोरा। सियाचिन, हिस्पर, बायोफो, बाल्टोरा। नाम क्या है यहाँ पर लिख दे रहा हूँ मैं, सियाचिन, सियाचिन, हिस्पर, सियाचिन, हिस्पर, बायोफो, बाल्टोरा। एक ग्लेशियर है। किसके ग्ले अब पेपर में आएगा क्या हिस्पर, हिस्पर ग्लेशियर किस पर्वत श्रेणी पर है? काराकोरम। बाय सियाचिन ग्लेशियर किस पर है? काराकोरम। बायोफो ग्लेशियर किस श्रेणी पर है? काराकोरम। या तो ऑप्शन कैसे बनाएगा, इस चार ऑप्शन दे देगा सियाचिन, हिस्पर, बायोफो, और एक अन्य ऑप्शन देगा और बोल देगा निम्न में से कौन सी पर्वत श्रेणी पर स्थित है। तो इस चारों को मालूम रहेगा, तीन इसमें मैच कराएगा, एक अलग रहेगा, वहाँ पर हम लोग जान जाएंगे। तो काराकोरम श्रेणी से दो पॉइंट याद अच्छे से याद रखना। एक की गाडविन ऑस्टिन जिसकी ऊंचाई क्या है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह किलोमीटर है, जो कि भारत की सब भारत की सबसे ऊंची चोटी है। हालांकि पाक में है लेकिन भारत की सबसे ऊंची चोटी है, लेकिन भारत में स्थित वो अलग जगह सिक्किम है, कंचनजंगा, उसके बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन भारत में सबसे सर्वोच्च चोटी क्या है? हम्म, गाडविन ऑस्टिन, जिसका नाम क्या है? के टू, आठ हज़ार छः सौ ग्यारह, और दुनिया की सबसे दूसरी सबसे ऊंची चोटी, ठीक ना। तो यहाँ पर हम लोग किसके बारे में चर्चा कर रहे थे? हाँ, काराकोरम श्रेणी में दो पॉइंट के टू और सियाचिन, हिस्पर, बायफो और बाल्टोरा। फिर इसके नीचे क्या है हमारे पास में? लद्दाख। क्या है? लद्दाख। लद्दाख आपको दिख रहा है। लद्दाख पर एक पर्वत श्रेणी है, एक पर्वत श्रेणी है जिसका नाम क्या है? हम्म, राकापोसी। इसका नाम क्या है साथियों? राकापोसी। जाने दीजिए, लिख नहीं रहे, हालांकि लिखित है तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। राकापोसी, दिख रहा होगा कि नहीं दिख रहा होगा आप लोगों को तो हमें पता नहीं है, लेकिन बोल दे रहे हैं मुख से। इस पर्वत श्रेणी का क्या है नाम है? राकापोसी, जो कि सर्वोच्च तीव्र ढाल वाली पर्वत श्रेणी है, सर्वोच्च ढाल वाली पर्वत श्रेणी है। और राकापोसी सर्वोच्च ढाल वाली पर्वत श्रेणी है। और यहाँ पर चेमायुंग ग्लेशियर से जो राकापोसी है, राकापोसी के नीचे क्या है? सिंधु नदी बहती, सिंधु नदी बहती है, वो भी कहाँ से? चेमायुंग ग्लेशियर से। कहाँ से बहती है? चेमायुंग ग्लेशियर से बहते हुए चली जाती है। चेमायुंग ग्लेशियर से सिंधु नदी बहती है। और इसके नीचे क्या है? जास्कर पर्वत श्रेणी है। कौन सी है? जास्कर पर्वत श्रेणी है, जास्कर पर्वत श्रेणी। और यहाँ पर क्या है? ऊपर कौन सी नदी बहती है? सियोंग नदी बहती है। कौन सी नदी बहती है? सियोंग नदी। सबका नाम एक बार लिख दे रहा हूँ मैं। ये वाली का नाम क्या है? हम्म, इसी जगह लिख देना, कुछ तो ज़्यादा लिखना नहीं है। चलिए हाँ, सी-, सिंधु नदी है। इसका नाम क्या है साथियों? सिंधु नदी। और ऊपर वाले का क्या नाम है जो ऊपर ऐसे आ रही है? सियोंग नदी, सियोंग नदी। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर देते हैं। और यहाँ पर जो पॉइंट दिख रहा है इसका नाम क्या है? लेह लद्दाख वाला, लेह, लेह। चलिए इसमें क्वेश्चन कैसे बनाता है कि सियोंग नदी, सियोंग नदी किस दो पर्वतों के बीच में बहती है, किस दो श्रेणी के बीच में बहती है? काराकोरम लद्दाख, काराकोरम और लद्दाख। और सिंधु नदी किस पर्वत श्रेणी के बीच में बहती है? लद्दाख और जास्कर, लद्दाख और जास्कर, ठीक ना। ये लद्दाख जो है, लद्दाख के उत्तर में सियोंग नदी और दक्षिण में सिंधु नदी, एक ऊपर और एक नीचे, ऊपर सियोंग नीचे सिंधु। और यहाँ पर ये क्या लेह है, लेह किसके किसके मध्य है? लद्दाख और जास्कर, लद्दाख और जास्कर के बीच में लेह है। राकापोसी किस पर्वत श्रेणी पर है? लद्दाख पर है, ठीक ना। और अच्छा ये वाला पॉइंट यहाँ पर दिख रहा है, इसका मतलब क्या है? ये जो काराकोरम श्रेणी है यह धीरे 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 कहाँ पहुँच गया है? तिब्बत में चला गया है। कहाँ पर चला गया है? तिब्बत में है। तिब्बत में इसका नाम बदल जाता है। क्या नाम है तिब्बत में आखिरकार? कैलाश पर्वत, नाम सुने होंगे अच्छा खासा, कैलाश पर्वत, कैलाश पर्वत ये कहाँ पर है? तिब्बत में। कौन सी श्रेणी का है? काराकोरम श्रेणी का। तो इतने पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। क्या क्या समझ में।
काराकोरम, लद्दाख, जास्कर से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन होते हैं उन सभी को आप लोग समझ चुके हैं। फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे हम लोग तो जो यह महान हिमालय है और इतना ट्रांस हिमालय है, महान हिमालय और ट्रांस हिमालय को एक अलग करता है जिसका नाम क्या है? सचर जोन। क्या कहते हैं इसे? सचर जोन, सचर जोन, ठीक, सचर जोन। तो सचर जोन हो गया, सचर जोन ट्रांस हिमालय और महान हिमालय को कौन अलग करता है? सचर जोन। अब हम आगे बात करते हैं किसकी? महान हिमालय की। किसकी बात करेंगे हम लोग? महान हिमालय। ट्रांस हिमालय हमारा कंप्लीट होता है। अब हम लोग चर्चा किसके करेंगे? महान हिमालय की। महान हिमालय में हम लोग आएंगे आगे तो महान हिमालय की विशेषता क्या क्या है इस चीज़ को हम लोग देखेंगे। महान हिमालय जम्मू कश्मीर से लेकर के तिब्बत अरुणाचल प्रदेश के ऊपरी सीमा अर्थात उत्तरी सीमा तक यह फैला हुआ है। उत्तर में क्या है? सबसे उत्तर में क्या है? हिमालय यानी बृहद हिमालय के सबसे उत्तर में क्या है? नामचा बरवा है। क्या है? नामचा बरवा है। और सबसे पश्चिमी, और सबसे पश्चिमी क्या है? बताया था अगली बार, नंगा पर्वत। क्या है? नंगा पर्वत, नंदा, नंगा पर्वत। नंगा पर्वत कहाँ पर है भाई साहब? इसमें दिखाया है नहीं, लोकेशन दिखा दे रहा हूँ। नंगा पर्वत इसी जगह चलिए मान लेते हैं, या थोड़ा सा ऊपर ही ले लीजिए। यहाँ पर नंगा पर्वत, नंगा पर्वत, ठीक ना, नंगा पर्वत, नंदा नहीं, नंगा पर्वत, नंदा यहाँ पर आएगा, ठीक ना, नंगा पर्वत है यहाँ पर। सबसे पश्चिमी और सबसे पूर्वी नामचा बरवा, और सबसे उत्तरी पर्वत कौन है? सबसे उत्तरी अभी भी तो बताया, काराकोरम यार, काराकोरम ऊपर है ना, काराकोरम। सबसे पूर्वी नामचा बरवा, सबसे पश्चिमी नंगा पर्वत, सबसे ऊपर काराकोरम। राकापोसी क्या है? तीव्र ढाल वाली, लद्दाख का है, यहाँ पर लिखे हैं, ठीक ना, इतना चीज हुआ है नामचा बरवा। अब इस पर कुछ पर्वत श्रेणियां हैं, उस पर्वत श्रेणियों को हम लोग याद करने का प्रयास करेंगे। आखिरकार पर्वत श्रेणियां कौन कौन सी है, कहाँ कहाँ हैं, चलिए सब लिखते हैं सिस्टम से, हम लोग जगह बनाकर लिखेंगे ना। तो स्टार्ट करें यहाँ से। इसका नाम जगह दिख रहा होगा ना, दिखना तो चाहिए हम्म, ना, चलिए ठीक है, दिख रहा होगा सभी को, I hope दिख ही रहा होगा, या तो कहिए तो ये थोड़ा सा लाइनिंग ऐसे मारे और अच्छा लगे। ये इसका है, ठीक, इसका नाम क्या बताया हमें भी हम, आ नामचा बरवा, ये कहाँ पर है? तिब्बत। और एक क्या है? सिक्किम में, कंचनजंगा, ये कहाँ पर है? सिक्किम, कंचनजंगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है? मकालू, ये इसको कलर ही अलग करते हैं, रेड है ब्लैक ले ली क्या, मकालू, मकालू, ठीक। ये वाला कलर बदल दे, इसे रेड करते हैं या ब्लैक ही करना है। फिर सबकी विशेषता बता रहे हैं, ठीक ना। माउंट एवरेस्ट, ये वाला इम्पोर्टेंट है सबसे ज़्यादा। नेक्स्ट माउंट एवरेस्ट के आगे मसालू, आगे धौलागिरी, सब नहीं आ पाएंगे क्या लगता है, चलिए। फिर उसके आगे अन्नापूर्णा, अन्नापूर्णा ना रेड से, नंदा देवी, बद्रीनाथ, फिर बंदरपूंछ। चलिए इतना ही रहने दे, क्या और तो बताते हैं, चलिए हो जाए। अच्छा इसी में लिख देना, जगह थोड़ा सा कम पड़ रहा है। बंदरपूंछ, बंदरपूंछ बाद त्रिशूल, एक और है नाके में जाने दीजिए, बस इतना ही याद करिए। अब देखिए इतने हो गए पॉइंट्स हमारे पास कि यह सब पूरे के पूरे सिस्टम से लगाया है मैंने, ठीक ना। इसे हटा दें, रहने दे, क्या कर रहा है, मांग रहा है हमारा। तो यहाँ पर सिस्टम से लगाया है, एक सबसे लास्ट वाला छूट रहा है ना, नंगा पर्वत, इसे भी लिखते हैं। इसमें दिख रहा है आप लोगों को, नहीं दिख रहा हो तो यहाँ पे लिख दें।
सब सिस्टम से, यानी पूरब से लेकर के पश्चिम तक चले गए एकदम पर्वत महान हिमालय का सबसे। ये कहाँ पर है? तिब्बत। ठीक, कलर चेंज करें, तिब्बत। और यह कंचनजंगा सिक्किम, मकालू यहाँ तक ब्लैक दिख रहा है ना, नेपाल। फिर इतना उत्तराखंड, उत्तराखंड के भी लिख दें, उत्तराखंड है। नंगा जे एंड के हो गया। हम्म। चलिए अब सबकी विशेषता बताता हूँ, एक तरफ से एक तरफ। पहले ये इतना याद करिए, सिक्किम में कंचनजंगा, इतना याद करिए, इतना सबको याद रहता है। सिक्किम में क्या है? कंचनजंगा है। भारत में स्थित सर्वोच्च चोटी, भारत में स्थित सर्वोच्च, भारत में स्थित, यदि भारत में बोलता तो केटू, भारत में स्थित बोल दिया तो कंचनजंगा। कहाँ है? सिक्किम में है। इतना याद करते हैं नेपाल वाला, फिर यहाँ वाला याद कर लेंगे। नेपाल में क्या है, क्रम याद भी, क्रम भी याद रहना जरूरी है, क्योंकि क्रम से भी सजाने के लिए बोल देता है। या तो उत्तर से पूर्व ले, या नहीं पश्चिम से पूर्व दे देगा, पश्चिम या तो पूर्व से पश्चिम दे देगा। क्या है? मकालू। क्या है? Makalu, Mount Everest Masalu, Makalu Mount Everest Masalu. फिर धौलागिरी अन्नपूर्णा, धौलागिरी अन्नपूर्णा, धौलागिरी Annapurna, Makalu Mount Everest, Makalu Mount Everest, Masalu, Dhaulagiri Annapurna. आगे बद्रीनाथ, बद्रीनाथ के पहले नौ नंदा देवी, बद्रीनाथ, बंदरपूंछ, अब इस सबका क्रम ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। त्रिशूल, नंदा देवी, बंदरपूंछ, त्रिशूल, बद्रीनाथ। और आगे और बढ़ेंगे तो जम्मू कश्मीर में क्या पड़ेगा आपको पास? नंगा पर्वत। क्या पड़ेगा? नंगा पर्वत जम्मू कश्मीर में। और इधर सबसे पूर्व में नामचा बरवा तिब्बत में, और सिक्किम में क्या है? कंचनजंगा। अच्छा, सबकी विशेषता थोड़ा सा, नामचा बरवा क्या है? सबसे पूर्वी पर्वत श्रेणी। क्लियर। कंचनजंगा की क्या विशेषता है? यह सिक्किम में है और यह भारत में इसी सर्वोच्च चोटी। मकालू कोई विशेषता नहीं ज़्यादा है, नेपाल में बस है। ये पूछता है कहाँ पर है? नेपाल में, माउंट एवरेस्ट में। माउंट एवरेस्ट कहाँ क्या है? सबसे सर्वोच्च चोटी 8611।
नहीं, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस, छः सौ ग्यारह मतलब के टू बोल दिए, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर ऊंची है, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर ऊंची क्या है? माउंट एवरेस्ट है। और इसे सिक्किम में क्या कहते हैं? चेमालुंगमा कहते हैं। चलिए हो गया। माउंट एवरेस्ट में, सिक्किम में क्या कहते हैं? चेमालुंगमा माउंट एवरेस्ट को कहते हैं। मसालू कुछ नहीं, धौलागिरी, अन्नपूर्णा, नंदा देवी, उत्तराखंड, बद्रीनाथ, बंदरपुर, त्रिशूल और नंगा पर्वत क्या है? सबसे पश्चिमी पर्वत श्रेणी है। तो इतनी चीज़ें हैं महान हिमालय में। एक बार रिकॉल करवा दें फटाफट। अच्छा ये थोड़ा सा पॉइंट लिखे ना, इसे भी देख लीजिए। दुनिया की सर्वोच्च चोटी माउंट एवरेस्ट आठ हज़ार छः सौ ग्यारह, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस। भारत की सबसे सर्वोच्च चोटी, भारत की ना केटू। भारत में स्थित कंचनजंगा सर्वोच्च चोटी, पूर्वी चोटी नामचा बरवा, पश्चिमी चोटी नंगा पर्वत, सर्वोच्च तीव्र ढाल वाली राकापोसी, उत्तरी सबसे उत्तरी चोटी काराकोरम। बस इतना ही हो गया। तो और इधर से सब कुछ देख चुके हैं। सबसे ऊपर काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, महान हिमालय, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, महान हिमालय। और काराकोरम लद्दाख के बीच में सियोंग नदी, और लद्दाख और जास्कर के बीच में सिंधु नदी, सिंधु नदी में लेह, लेह पड़ता, लेह कहाँ पड़ता है? सिंधु नदी के दाहिने तट पर, दाहिने तट पर, ठीक। हम्म, और कौन सा, मतलब कि ट्रांस हिमालय और महान हिमालय कौन अलग करता है? सचर जोन। क्या अलग करता है? सचर जोन। तो बस इतना ही साथियों, I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, और जो नए दोस्त हैं वो तो सब्सक्राइब तुरंत कर लेंगे, और शेयर करिएगा, और नेक्स्ट वीडियो भी देखिएगा, पिछले वाला पार्ट भी देखिएगा, एकदम मज़े ही मज़े आएंगे आपको और अच्छे से अच्छे क्लियर हो जाएगा। बस तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में।